हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं water technique की बा, के बारे में। ये water technique अभी हम सिर्फ हेल्थ इश्यूज़ को सॉल्व सॉल्व करने के लिए यूज़ करने वाले हैं, ठीक है। जिनको भी बहुत ज़्यादा लंबे टाइम से कोई बीमारी चली आ रही है या फिर एकदम से अचानक मॉर्निंग में आप उठे हैं और आप अनईजी फील कर रहे हैं, फीवरिश फील कर रहे हैं, तो उसको इंस्टेंटली आप कैसे ठीक कर सकते हैं water technique से, वही इस टेक्निक में मैं आपको बताने जा रही हूँ। पहले थोड़ी सी बातें water के बारे में, पानी के बारे में। पानी आपको पता है हमारी बॉडी में 70% से ज़्यादा पानी कंसिस्ट करता है, पानी है। और ये जो हमारा पूरा ब्रह्मांड है, पूरी पृथ्वी जो है, ये भी तीन चौथाई भाग पानी से कवर्ड है। यहाँ तक कि पानी का महत्व हमारे पूजा पाठ, यहाँ तक कि अगर आप पुराने ज़माने में चले जाइए, ऋषि मुनियों के ज़माने में, तो उस टाइम पे भी उनके हर जो भी शब्द होते थे, मंत्र होते थे, वो सब में जो पावर होती थी वो पानी में ही शुरू होती थी, पानी से ही शुरू होती थी। अंजलि में, अंजलि मतलब हाथ, हथेली में वो थोड़ा सा जल लेकर के अगर उसमें कोई भी मंत्र फूंक करके और उसको वो जो भी है जिस भी पर्पस के लिए यूज़ करते थे वो सिद्ध हो जाता था। ये पानी ही होली water कहलाता है। होली water कब हो जाता है? जब हम इसमें AFFIRMATIONS दे देते हैं। कोई भी जो हमारे पंडित हैं या किसी भी कास्ट में, हर कास्ट में होली water होता ही होता है। पानी का महत्व हर कास्ट में है, हिंदू हैं, मुस्लिम हैं, या फिर सिख हैं या फिर ईसाई हैं, हर धर्म में आपने देखा होगा पानी का बहुत, होली water का बहुत महत्व है, ठीक है। हमारे हर पूजा पाठ में आपने देखा है कि थोड़ा सा पानी पहले हम छिड़काव करते हैं, हर जगह शुद्धि करते हैं। ये पानी बहुत इंपॉर्टेंट है और पानी में इतनी ज़्यादा पावर है ना एब्जॉर्ब करने की। आपकी जो भी पानी को देंगे, पानी की अपनी बहुत शार्प मेमोरी होती है। आप जो भी पानी को बोलेंगे पानी एब्जॉर्ब करता है, पानी एनर्जाइज्ड हो जाता है। जब हम AFFIRMATION पानी में देते हैं वो एनर्जाइज्ड होता है। वो आपको हेल्थ कंडीशन में हील करेगा कैसे? हील ऐसे करता है कि जब आप उस एनर्जाइज्ड water को, उस अफर्म्ड water को पीते हैं अपने अंदर, तो वो आपकी बॉडी में जाके बाकी की कोशिकाओं में जाता है, बाकी के बॉडी के ऑर्गन्स में जाता है एंड उनको हील करता है, बहुत मैजिकली हील करता है। And seriously water has tremendous power in it, बहुत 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 पावरफुल होता है water. और AFFIRMATIONS डालने के बाद तो ये डिवाइन बिल्कुल होली water जैसा बन जाता है, जो एकदम आपको कब कैसे हील कर रहा है आपको पता ही नहीं चलेगा, मैजिकल होता है ये पानी।
अब आते हैं कि हम हेल्थ कंडीशंस को AFFIRMATIONS इस पानी में डाल करके कैसे हम हील कर सकते हैं। सी, आप अगर किसी बहुत लॉन्ग डिसीज से चले आ रहे हैं, कोई पेन है या कोई ऑर्गन में कोई प्रॉब्लम है या फिर और कोई बीमारी है जो आपको बहुत टाइम से परेशान कर रही है, आप उसके लिए एक ग्लास पानी लीजिए। पानी ऐसे ट्रांसपेरेंट ग्लास में लीजिए, वो ज़्यादा बेस्ट है। आप किसी भी ग्लास में ले सकते हैं, लेकिन बेस्ट यही है कि आप ट्रांसपेरेंट ग्लास में लीजिए। इससे होगा क्या कि पानी पारदर्शी है, हमें भी पानी दिखना चाहिए एंड ठीक है, इसमें वो रिफ्लेक्ट भी कर रहा है, ठीक है। आपने ये पूरा पानी का एक ग्लास भर लीजिए, भर के इस पानी को के ग्लास को दोनों हाथों में पकड़ के फिर इस पानी को थोड़ी देर देखिए, फील कीजिए इस पानी के की जो पावर है उसको फील करिए। आपको लगना चाहिए कि हाँ, एक बहुत ही पावरफुल जो चीज़ है वो आपके हाथों में है अभी, ठीक है। आप इस पानी को देखते हुए आपको जो AFFIRMATIONS अपने हेल्थ के लिए बोलना है, बहुत सारे AFFIRMATIONS नहीं बोलने हैं कि ये भी बोल दो कि वो भी बोल दो। इससे क्या होता है ना कि आप कई दफ़ा नेगेटिव लाइंस बोल देते हैं एंड ये पानी इतना एनर्जाइज हो जाता है कि अगर आपने कुछ भी इसको गलत दे दिया ना, वो भी आप कंज्यूम कर रहे हो तो वो भी आपके अंदर ही जाएगा, वो भी आपको इफेक्ट करेगा। इसलिए प्लीज़ ध्यान रखिएगा अपने लाइंस का, अपने AFFIRMATIONS का। बहुत सिंपल लाइंस रखिए, दो से तीन लाइंस रखिए, चार लाइंस रखिए बस, और उन्हीं को आप पाँच छः सात आठ दस जितनी बार है उन्हीं को आप रिपीट करते रहिए पानी में देख करके, और फिर इसे कंज्यूम करना है। मैं आपको AFFIRMATIONS बता देती हूँ, तीन लाइन की AFFIRMATIONS मैं आपको लो, आप लोगों को दे रही हूँ हेल्थ के लिए, जो हर कंडीशन में, हर डिसीज में काम आएगी, सेम लाइंस। ओके, आप बोलिए, पहले मैं हिंदी में बताती हूँ फिर इंग्लिश में भी बता दूंगी आपको, ठीक है। मैं बिल्कुल स्वस्थ हूँ, मैं बहुत ऊर्जावान महसूस करता हूँ, मेरे सारे शारीरिक अंग बहुत अच्छे ढंग से काम कर रहे हैं। बस ये तीन लाइंस हैं, इनको आप अब जितनी बार रिपीट करना चाहते हैं पानी में देख के उतनी बार करिए। अब इन्हीं लाइंस को इंग्लिश में आप कैसे बोलेंगे? I am very healthy, I am very energetic, all my body organs are working efficiently and properly. बस ये तीन लाइंस हैं, इन्हीं को आपको रिपीट करने हैं। जितनी बार आप रिपीट करना चाहते हैं कर लीजिए, और उसके बाद फिर आप इस पूरे ग्लास पानी को पी लीजिए, ठीक है। ये आपको AFFIRMATIONS जो आप इस ग्लास में दे रहे हैं ये आपको एकांत में देना है, ठीक है। आप जब ये पानी में AFFIRMATIONS दे रहे हैं, कोशिश करिए आप कहीं पे भी अपने घर में साइड में थोड़ा सा बैठ जाइए जहाँ पे कोई आपको डिस्टर्ब ना करे फाइव मिनट्स के लिए, ठीक है। आप उसको बोल करके फिर इसके बाद उसे कंज्यूम कर लीजिए, राइट। और ये आप दिन में जितनी बार पानी पी रहे हैं उतनी बार कर सकते हैं। जितनी बार आप ग्लास में पानी लेके पी रहे हैं आप उतनी बार AFFIRMATIONS देके और इस पानी को पीते जाइए, पीते जाइए। आप धीरे धीरे देखेंगे आपकी कंडीशन, हेल्थ कंडीशन कितने आसानी से ठीक होने लग गई है।
आप खुद अंदर से एनर्जाइज्ड महसूस करेंगे, आपको खुद लगेगा कि हाँ अब ना मैं बहुत मतलब हल्का फील कर रहा हूँ, बहुत अच्छा लग रहा है मुझे, एनर्जी लग रही है मेरी बॉडी में, ठीक है। ये हो गया आपके लिए। अब इसी पानी से आप उन लोगों की भी हेल्प कर सकते हैं अपने घर के फैमिली मेम्बर्स की, जो भगवान ना करे किसी के घर में कोई इतना बीमार हो, लेकिन अगर किसी के घर में कोई इतना बीमार है जो कि बिल्कुल bedridden है, बेड बेड पे बिल्कुल पड़े पड़े हुए हैं, उठ नहीं सकते हैं, या हॉस्पिटल में हैं और हॉस्पिटल में भी वो बेड पे ही हैं, उठ नहीं सकते, उनके लिए आप क्या कर सकते हैं, आप उनको पानी अफर्म करके पिला सकते हैं। तब तक पिला सकते हैं जब तक वो खुद उठ करके बैठ के अपना पानी खुद अफर्म करके पीने ना लग जाएं, ठीक है। आपको उनके लिए क्या बोलना है इस पानी में, आप एक ग्लास पानी उनके पास ही बैठ के ले लीजिए, वो जहाँ पे बैठे हुए हैं पेशेंट जो भी लेटे हुए हैं उन पेशेंट के पास आप बैठ जाइए, एक ग्लास पानी का लीजिए। पानी को लेने के बाद उनका नाम, ठीक है, कोई भी आपके पेरेंट्स हैं, मम्मा हैं, पापा हैं, या कोई भी फैमिली मेम्बर है, या कोई भी और भी हैं कोई जिनको आप ये पानी अफर्म करके देना चाहते हैं, उनका नाम आपको बोलना है इसमें, ठीक है। कि सपोज मैं एक एग्जांपल दे रही हूँ राम, ठीक है, तो आप कैसे बोलेंगे, राम बहुत स्वस्थ है, राम बहुत ऊर्जावान है, राम के सभी शारीरिक अंग बहुत अच्छे ढंग से काम कर रहे हैं। ये अफर्मेशन हो गया हिंदी में। इंग्लिश में बोलना है आपको, Ram is very healthy, Ram is very energetic, Ram's all body parts are working efficiently. ये आप जितनी बार रिपीट करना चाहते हैं पेशेंट के पास बैठ के उतनी बार रिपीट करके और फिर ये पानी आप उनको पिलाइए। जितनी बार आप दिन भर में पिलाएंगे उतनी जल्दी वो अंदर से हील होंगे, एनर्जी फील करेंगे, और ऐसा होगा कि वो आप देखेंगे एक दो दिन के अंदर ही वो उठ के बैठ के खुद अपना पानी अफर्म करके पीने लगेंगे, उस कंडीशन तक वो पहुंच जाएंगे, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि जब भी आप इसमें अफर्मेशन दे रहे हैं तो कभी भी ये मत बोलिए कि मेरा पेन ख़त्म हो जाए, मेरा आ, मेरे को माइग्रेन रहता है, मेरा माइग्रेन ख़त्म हो जाए, या मेरे को इस बॉडी में प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम ख़त्म हो जाए। आपको प्रॉब्लम, पेन, ये सब नेगेटिव वर्ड्स हैं, इनका इस्तेमाल नहीं करना है, ठीक है। आपको बस सिंपल लाइंस मैंने जो दे दी वही आप इस्तेमाल करिए। ये हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन इन लाइंस में है, ठीक है। हेल्दी का मतलब है कि आपके पास कोई डिसीज़ है ही नहीं, वो छोटी हो बड़ी हो कोई सी भी हो। यही अफर्मेशन आप तब भी यूज़ कर सकते हैं जब मान लीजिए मॉर्निंग में आप एक दिन, ऐसा होता है जनरली हमारी बॉडी में कि हम किसी दिन उठे और एकदम से लो फील कर रहे हैं, हम सारा दिन एनर्जी लगी ही नहीं रही है, तभी भी आप, या एकदम से कभी देखते हैं कि आप वायरल बहुत ज़्यादा है और अचानक से आपको फीवरिश फील होने लग जाता है, ठीक है, कोल्ड कॉफ फील कोल्ड या कॉफ फील होने लग जाता है। उस समय भी आप अपने आप को हील करने के लिए इस तरह से कर सकते हैं। एक ग्लास पानी ले लें, उसमें अफर्मेशन यही वाली डाल के सारा दिन पीते रहें। आप देखेंगे रात होते होते तक ना आप बहुत हल्का फील करने लगेंगे, एनर्जाइज्ड फील करने लगेंगे। आप मेडिसिन अपनी लेती रही लेते रहिए, मेडिसिन के साथ पानी अफर्म करके इस तरह से पीते रहिए। ये आपको हेल्थ बेनिफिट देगा ही देगा एंड आपको हील करेगा अंदर से, ठीक है। आप इस तरह से पानी को यूज़ कर लीजिए हेल्थ के लिए। Okay, thank you so much.